Hi everyone, so true engineer की पिछली वीडियो के अंदर हमने data structures के अंदर stack पढ़ लिया था। आज इस वीडियो के अंदर हम स्पेशली देखने वाले हैं stack के ऑपरेशंस। ओके, एक बारी फटाफट stack रिवीजन कर लेते हैं। तो stack में सबसे पहले हमें चेक करना है कि stack मेरा एम्प्टी है कि नहीं। तो उसके लिए यार हमें एक तो हम पहले साइज़ देख लेंगे, बट इन एनी केस हमें साइज़ नहीं पता तो हम एक टॉपेस्ट एलिमेंट निकालेंगे जिसको इनिशियली माइनस वन पे रखेंगे। अगर मेरा टॉप एलिमेंट माइनस वन ही रहता है तो उसका मतलब है stack का साइज़ अभी भी खाली है, stack एम्प्टी है, ठीक है। इस तरीके से stack एम्प्टी वाले फंक्शन चेक कर लेंगे। और अगर हमें इंसर्ट करना है तो जो टॉप माइनस वन था उसको एक से बढ़ा देंगे, ठीक है। अब टॉप माइनस वन नहीं रहेगा। और stack के अंदर एलिमेंट Push करना है तो उसके लिए भी अपने को फंक्शंस आज बनाने हैं, ठीक है, या फिर समझने हैं इस वीडियो के अंदर। मैंने फंक्शन ऑलरेडी बना रखे हैं तो उन सारे फंक्शंस को एक एक करके आपको समझा दूंगा मैं इसी वीडियो के अंदर, ठीक है। तो Push ईजिली है, अब मल्टीपल Push कर सकते हो, ठीक है। Pop करना है तो पहला जो टॉपेस्ट एलिमेंट है, है ना, हमें एक टॉप करके पॉइंटर बनाना पड़ेगा, उससे हमें Pop करना आसान हो जाएगा। ओके, क्लियर है बात। बाकी डेफिनेशन हमने देख ली थी। तो सबसे पहले आज इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं बेसिक ऑपरेशन में सबसे पहले push and pop operation. Okay, clear. तो Push का मतलब क्या होता है कि यार हमें एलिमेंट इंसर्ट करना है, एंड Pop का मतलब होता है हमें एलिमेंट डिलीट करना है। ओके, यहाँ पे लिखा है function to push an element into the stack. अब ये जो फंक्शन है Push वाला वो क्या रिटर्न कर रहा है? कुछ नहीं, हमें सिर्फ Push करना है, रिटर्न कुछ नहीं करना। तो that's why यहाँ पे वॉइड लिखा है मैंने रिटर्न टाइप। सबसे पहले क्या है, एक वैल्यू लेने वाले हैं, ऑब्वियसली बात है। अब वो वैल्यू वन होने वाली है, टू होने वाली है, तो ये सब क्या है, एक वैल्यू या फिर डेटा। सो इंटीजर टाइप का ये, तो हमने ये देख लिया। उससे पहले हमें एक फुल नामक इज़ फुल करके ऑपरेशन बनाना पड़ेगा। अब इस फुल और isEmpty वाले फंक्शन मैंने यहाँ बना के रखा है। isEmpty के लिए हम एक टॉप एलिमेंट चेक करेंगे। अगर टॉप डबल इक्वल मतलब टॉप की जो वैल्यू है वो माइनस वन है तो ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब stack मेरा एम्प्टी है। अगर नहीं है टॉप माइनस वन तो रिटर्न करेगा फॉल्स। तो इसका मतलब ये है कि जो भी इसकी वैल्यू है, अगर डबल इक्वल मतलब टॉप की वैल्यू अगर माइनस वन है तो रिटर्न ट्रू है, अगर नहीं है तो फॉल्स है, ठीक है। तो इस तरीके से फंक्शन चेक होगा isEmpty वाला, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में ही समझा दिया था। इस फुल वाला कैसे चेक करेंगे, जो मेरा टॉप है वो मैक्सिमम साइज जो भी होगा माइनस वन अगर है, क्यों माइनस वन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें स्टार्टिंग में हम क्या कर रहे हैं, माइनस वन ही रख रहे हैं, ठीक है। तो अगर पहला एलिमेंट इंसर्ट हुआ तो stack का साइज तो वन है, ठीक, बट इधर प्लस वन करेंगे तो ये ज़ीरो रहेगा टॉप, ठीक है। इससे पता चलेगा टॉप तो ज़ीरो है और stack का साइज़ वन है, तो दोनों का अंतर क्या हुआ, वन का अंतर हुआ। सो that's why यहाँ पे माइनस वन रखा है, ठीक है। अगर टॉप मेरा मैक्स साइज़ माइनस वन होता है तो उस केस में मेरा stack फुल हो चुका है, ठीक, समझ गए। तो फुल वाला फंक्शन पहले ऊपर बनाना, फिर अपने को चेक करना है कि stack मेरा फुल तो नहीं है। अगर फुल है तो भैया ये ओवरफ्लो की कंडीशन हो सकती है। अब ओवरफ्लो का मतलब क्या है कि जैसे यहाँ पे मेरा stack का साइज़ तीन है तो मैं तीन से ज़्यादा एलिमेंट Push नहीं कर सकता। अगर मैं चौथा एलिमेंट Push करने चले जाऊँगा तो मतलब ओवरफ्लो हो सकता है stack. सो इसीलिए यहाँ पे ये कंडीशन हमने लिखी है कि stack ओवरफ्लो ना हो, उससे पहले हमें एक वार्निंग मिल जाए या फिर एक प्रिंट मैसेज मिल जाए कि stack मेरा फुल हो चुका है, अब इससे ऊपर इंसर्ट मत करो या Push मत करो, ठीक है। अगर stack फुल नहीं है तो फिर मैं क्या करूँगा, array के हेल्प से बना रहा हूँ मैं, तो array में जो भी मतलब जो भी वैल्यू है, जैसे वैल्यू है लेट सपोज मेरे को थ्री इंसर्ट करना है इधर, तो वैल्यू में आ गई थ्री, तो थ्री का वैल्यू जो है वो array के टॉपेस्ट एलिमेंट में चले जाएगा। टॉप क्या आपने स्टोर करके रखा है, टॉप के अंदर इनिशियली माइनस वन है, ठीक है, फिर ज़ीरो हो जाएगा। जब देखो सबसे पहले क्या होगा, माइनस वन, फिर यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, then to Push करेंगे तो टॉप के अंदर वन आ गया, थ्री जैसे Push करेंगे तो टॉप को अपने को एक से बढ़ाना पड़ेगा, तो टॉप के अंदर अब टू हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से टॉप बढ़ जाएगा और उस वाले array के इंडेक्स पे मेरी वैल्यू चली जाएगी। तो top just like your indexing वाला काम कर रहा है, बट एक्चुअली में इंडेक्स नहीं है, ठीक है। इतना ज़रूरी ऐसा समझोगे नहीं, क्योंकि हम जस्ट इनिशलाइज कर रहे हैं टॉप को जिस तरीके से हमें पहचानना है कि वो एम्प्टी है कि नहीं, तो हमें इसीलिए टॉप को माइनस वन से इनिशलाइज कर रहे हैं, ओके। तो ज़्यादा घबराना नहीं है, सिंपल से इतना समझो कि जो भी वैल्यू है वो array के अंदर हम इंसर्ट कर रहे हैं। उसके बाद वैल्यू जो भी अपनी जैसे थ्री है तो थ्री क्या होगी, Push होगी, अपन इस तरीके से बता सकते हैं, pushed three on the stack, ठीक है। इस तरीके से सिंपल सा Push ऑपरेशन परफॉर्म है। सिर्फ अपने को यहाँ पे stack ओवरफ्लो की कंडीशन चेक करनी है। अब जैसे हमने stack ओवरफ्लो की कंडीशन चेक करी थी, Pop के केस में हमें stack अंडरफ्लो की कंडीशन चेक करनी है। मतलब कि जैसे मैं Pop करता जाऊँगा एक एक एलिमेंट कम होता जाएगा। इन एनी केस stack मेरा अगर एम्प्टी है तो उससे अब मैं Pop तो कर नहीं सकता, तो वही है, अगर stack मेरा एम्प्टी है तो मेरे को बताना पड़ेगा अंडरफ्लो ना हो जाए कंडीशन, मतलब फिर से दोबारा Pop करने का ना बोल दे। ऑलरेडी stack के अंदर कुछ नहीं पड़ा, दोबारा Pop तो कर नहीं सकते, तो अगर stack एम्प्टी है मेरा तो stack अंडरफ्लो हो जाएगा, मतलब can not pop from an element of the stack. इससे क्या पता चला stack ऑलरेडी एम्प्टी है भाई, दोबारा से Pop हो ही नहीं सकता, तो ये हमें बताना है। क्लियर है? तो आप लोगों को isEmpty और इज़ फुल फंक्शन पहले बनाने पड़ेंगे, मतलब ऊपर लिखने पड़ेंगे, नहीं तो यहाँ पे एरर्स आएंगी इस लाइन पे, क्योंकि इसको नहीं पता होगा कंपाइलर को कि isEmpty क्या और इज़ फुल क्या, ठीक है। अगर ये पहले आप ऊपर लिखोगे then फिर आप Push और Pop लिखोगे तो ईजिली कंपाइलर समझ जाएगा कि इज़ फुल की डेफिनेशन आपने ऊपर दे रखी है एंड isEmpty की भी डेफिनेशन ऊपर दे रखी है। अदरवाइज़ अगर एम्प्टी नहीं है तो सिंपली हम क्या करेंगे, जो भी पिछला एलिमेंट है उसको रख लेंगे, बाकी को ऊपर वाले को हटा देंगे। यही कर रहे हैं ना, array of top minus one, ठीक है। एक से इंडेक्स भी घटा रहे हैं और उस एलिमेंट को प्रिंट कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा भी यहाँ पे है टॉपेस्ट एलिमेंट थ्री, तो थ्री को प्रिंट कर रहे हैं और टॉप को घटा रहे हैं। टॉप यहाँ पे था, अब वो टॉप यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से समझ रहे हैं। सबसे पहले टॉप यहाँ पे था तो array ऑफ टॉप को प्रिंट किया, फिर array ऑफ टॉप में से जो टॉप था उसको घटा दिया, मतलब अब टॉप यहाँ पे है।
अब नेक्स्ट टाइम Pop करेंगे तो ये प्रिंट हो जाएगा टू और अब टॉप माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, फिर वन प्रिंट हो जाएगा। इस तरीके से टॉप माइनस माइनस का खेल यहाँ पे चलने वाला है। क्लियर है बात? सो Push समझ गए, Pop समझ गए। तो हमने क्या क्या देख लिया यार, Push देख लिया, Pop देख लिया, isEmpty देख लिया, इज़ फुल देख लिया, लगभग चारों ऑपरेशन जो मेजर हैं वो तो हमने समझ ही लिया। बट एक आध चीज़ और है विच इज़ टॉपेस्ट एलिमेंट. तो टॉप एलिमेंट कैसे निकालेंगे? अगर मेरा stack एम्प्टी है, ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ ये देख लो, कहाँ गया, अगर stack एम्प्टी है क्या इसका टॉप एलिमेंट होने वाला है? तुम खुद देखो इसमें कोई टॉप एलिमेंट है, है क्या? नहीं है ना। तो यहाँ पे एक एरर दे देंगे कि stack isEmpty है, कोई भी टॉप एलिमेंट नहीं है। ओके, यहीं पे मैं रिटर्न कर रहा हूँ माइनस वन। अब मेरे को टॉप एलिमेंट रिटर्न करना है, मीन्स रिटर्न टाइप मेरा इंटीजर है, क्योंकि ध्यान से देखो फॉर एग्जांपल इधर मैं टॉप टॉप एलिमेंट मेरा थ्री है तो मेरे को थ्री रिटर्न करना पड़ेगा, थ्री मेरे को चाहिए, ठीक है। तो that's why यहाँ पे क्या रिटर्न टाइप है इंटीजर। बाकियों का रिटर्न टाइप क्या है, इनमें Push और Pop में वॉइड है और isEmpty और इज़ फुल में ट्रू फॉल्स है, तो that's why Boolean. अगर इक्वल है तो रिटर्न ट्रू करेंगे, अगर ये इक्वल है इसके तो रिटर्न ट्रू करेगा, अदरवाइज फॉल्स रिटर्न करेगा। तो that's why यहाँ पे बुलियन रिटर्न टाइप लिया है। और topest element integer type return कर रहा है because top element return कर रहा है। एलिमेंट मतलब टॉप की जो वैल्यू है, जैसे वन टू थ्री जो वैल्यू वो रिटर्न कर रहा है। ओके, अगर एम्प्टी है तो भैया एरर दे देगा, अदरवाइज क्या करेगा, जो भी टॉपेस्ट एलिमेंट है उसको प्रिंट कर देगा। तो यही वही है array ऑफ टॉप, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल टॉप की वैल्यू है यहाँ पे टू, तो array of two which is three return कर देगा, क्योंकि इनिशियली टॉप माइनस वन है, यहाँ पे टॉप ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे टॉप वन हो जाएगा एंड यहाँ पे टॉप टू हो जाएगा। मतलब टॉप टू में क्या पड़ा है, थ्री पड़ा है। तो that's why मैंने आपको यहाँ पे बताया कि array ऑफ टॉप दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इनिशियलाइज करना है, इस तरीके से समझाना है। मैंने क्यों बोला टॉप माइनस वन है, क्योंकि स्टार्टिंग में टॉप माइनस वन है, है ना, तभी तो अपन कह रहे हैं कि एम्प्टी है। तो इनिशियली क्या कर रहे हैं, टॉप को माइनस वन इनिशियलाइज कर रहा है, फिर Push कर रहे हैं तो टॉप को एक से बढ़ा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो लिखा है वो टॉप प्लस प्लस हो रहा है, मतलब टॉप को बढ़ा रहे हैं, और एम Pop के केस में टॉप को घटा रहे हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट ही है। एक और Push किया, फिर टॉप बढ़ गया, इधर पहले माइनस वन था, इधर ज़ीरो हो गया, इधर वन हो गया और इधर टू हो गया। सो, अगर अपने को टॉपेस्ट एलिमेंट निकालना है, सो array ऑफ टू पे बढ़ा है विच इज़ थ्री, ठीक है। तो यहाँ से क्या पता चल रहा है, array ऑफ टू पे टॉप की वैल्यू टू है, तो array ऑफ टू पे क्या पड़ा है थ्री, तो यहाँ से थ्री रिटर्न हो जाएगा एंड जो ये आंसर है वो फंक्शन रिटर्न कर देगा थ्री। तो बात समझ में आ रही है। सो मैं होप कर रहा हूँ कि यार मैंने आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम एंड ईजी वे में सारे टॉपिक समझा दिए stack के अंदर जो ऑपरेशंस हो सकते हैं, push, pop, is empty, is full and बाकी जो टॉपेस्ट एलिमेंट है वो सब यही ज़्यादातर पूछे जा सकते हैं आपसे एंड ये आपको समझाने अपने एल्गोरिथम से।
ठीक है। स्टेप्स बता बता के करोगे, एम्प्टी क्या हो रहा है, पुश कैसे हो रहा है, Pop कैसे हो रहा है। एंड मैं होप कर रहा हूँ कि यार मैंने सिंपल वे में, ईजी वे में आपको ये सारी चीज़ें बता दी हैं। ओके, एंड अगर किसी को ज़रा सा भी डाउट है तो यार बिल्कुल पूछ सकता है। मेरे होप, मेरे ख्याल से सभी को ईजिली समझ में आ गया होगा। एंड जो कॉन्सेप्ट है वो समझो यार, ठीक है, रटो मत। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें अपन नेक्स्ट जो पढ़ने वाले हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर पता चल ही जाएगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट लेक्चर, तो स्किप मत करना नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। बाकी आप लोग पूरा data structures का कोर्स ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है True Engineer की, ठीक है। तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, पूरा ईमानदारी से अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया मैंने हर एक वीडियो के अंदर। और stack हो गया, क्यू हो गया, और बाकी रिमेनिंग जो टॉपिक्स बच रहे हैं उसको भी अपन फटाफट कंप्लीट करने वाले हैं अपकमिंग वीडियोस के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ यार, बाय।